करणाया तका के मुख्य मंत्री श्रीव बसावराज भुम्मई जी, मंत्री फरिशद में बेरे साथी, प्रहला जोसी जी, संसद में हमारे बरिश्ट साथी, डॉक्टर विलेंदर हेगिडे जी, परम पुझ्य स्वामे निर्मलानन्द नात स्वामी जी, परम पुझ्य स्रीश्री शिवरात्रि देश्री केंदर स्वामी जी, श्रीश्री विश्व प्रसन्द तिर्थ स्वामी जी, श्रीश्री नंजा वद्वा स्वामी जी, श्रीश्री शिवमुर्ती शिवाचारिय स्वामी जी, केंदरिय मंत्री मंडल के मेरे सभी सायोगी गण, सांसदगन बाई सिटी रवी जी दिल्ली करनाट का संग के सभी सदस्यकन देवी और सजनों सबसे पहले तो मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ, अभिनन्दन करता हूँ आज दिल्ली करनाट का संग इल्ला दुरू हीरू एतादरू हीरू एंदे लिगुनी कन्नाणा भागे हूँ आईची गवरव साली विरासत को आगे बढा रहे हैं दिल्ली करनाट का संग के सित्यों को देखते हैं, उनका आकलन करते हैं, तो हमें इस प्रयास में भारत की अमर आत्मा के दर्शन होते हैं। दिल्ली करनाट का संग का गठन दिखता है कि आज़ादी के उस प्रथम पहर में किस तरह लोग देश को मजबूत करने के मिशन में जुट गए थे। मुझे खुशी है कि आज आज़ादी के अमरित काल के पहले प्रहर में भी देश की वो उर्जा, वो समर्पां आज उतना ही जिवन्त नजर आता है। मैं इस अवसर पर इस संग का सपना देखने वाली, इसे साकार करने वाली, सभी महान विपूतियों को नमन करता हूं। और 75 साल की याता सरल नहीं होती है, अनेक उतार जड़ावाते हैं, अनेक लोगों को साथ ले करके चलना पड़ता है। 75 साल तक जिन जिन लोगों ने इस संग को चलाया, आगे बढ़ाया, विकास किया, वे सब के सब अभिनंदन के अधिकारी है। मैं करना टका के लोगों को भी राष्ट निर्मार के उनके प्रयासों के लिए प्रणाम करता हूं। साथियों, भारत की पहचान हो, भारत की परंपराय हो, या भारत की प्रेरनाय हो, करना टका के बीना, हम भारत को परिभाशित नहीं कर सकते। पवरानी काल से भारत में करना टका की भूमी का तो हनमान की रही है। हनमान के बिना नराम होते हैं, नरामायर बनती है। यूग परिवर्तन का कोई मिशन अगर अयोध्या से सुनू होकर रामेश्वरम जाता है, तो उसको ताकत करना टका में ही मिलती है। भाईयो बहनों मद्यकाल में भी जब आकरांता भारत को तबाह करने का प्रयास करते हैं। और सोमना जैसे सिमलिंग तोड़े जाते हैं, तो करना टका के देवरा दासिबया, मादरा चिन्नया, डोहर कक्कईया, और भगवान बस्वेस्वरा जैसे संत, जन जन को इस्टलिंग से जोड देते हैं। जब देश पर बहरी ताकते हमला करती है, तो रानी अबक्का, ओना के ओबवा, रानी चिन्नम्मा, और क्रांती विरा, संगोली रायन ना जैसे, भीर, उनके सामने दिवार की तरह खड़े हो जाते हैं। आजादी के बाद भी, काशी हिंदु विश्विल जलाई के, पहले वाई चांसलर, महराजा कृष्णराजा आडियर से लेकर, फिल्ड मारसल केम करीपपा, और भारत तनुपन, एम विश्वेस्वरिया तक, करणा टकाने हमेशा, भारत तो प्रेरिद भी किया है, और आकसित भी किया है। और अभी हम पुझ्य स्वामी जी से काशी के अनुभव सुन रहे थे। साथियों, कंड़ा के लोगों ने हमेशा एक भारत स्रेष्ट भारत के मंत्र को जीया है। उसकी प्रेणा उन्हें करणा टका की धर्ती से ही मिलती है। राष्ट कभी कुवेंपु की रचना, नाडा गीते हैं। हम अभी सभी ने उसको सुना और पुझ्य स्वामी जी ने जी उसकी व्याक्या की। कितने अध्भुत बोले। जय भारत जन्जनिया तनू जाते। जय करणा टकाम आते। कितनी आत्मियता से उन्होंने करनाट का माते की स्तुती की है। इसी में उन्होंने कहा है कि वो भारत माता की तनू जाते है। इस गीत में भारत भर की सब्यता का भी वर्णा है और करनाट का के महत्व और भुमिकाका भी जिक्र है। जब हम इस गीत के भाव को समझ लेते हैं। तो हम एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना को भी समझ जाते हैं। साथ क्यों आज जब भारत जी ट्वेंटी जैसे बड़े वैस्विक समू की अध्यक्सा कर रहा है। तो लोग तंत्र की जननी मदरब डेमोक्रसी के रूप में हमारे आदर्श हमारा मारदर्शन कर रहे हैं। अनुभव मंटपा के जरिये भगवान बस्वेश्वरा के बचन उनके लोकतांत्रिक उपेश भारत के लिए एक प्रकाश की तरह है। कि मेरा सवभाग्य है कि मुझे लंडन में बगवान बस्वेश्वरा की मुर्ति के लोकारपन का हमारे इस गवरों के विस्तार का मोका मिला। साथ ही अलग-अलग भाशाओं में अने उनके वचनों को रिलीज करने का मुझे आउसर भी मिला। ये उपलब्तियां इस बात का सबूत है कि करनाटका की विचार परमपरा भी अमर है उसका प्रभाव भी अमर है। साथियों करनाटका ट्रेडिशन्स की धर्ती भी है और टेक्नोलोजी की बिर्दर्ती है। यहां हिस्टोरिक कल्चर भी है और मोडर्न आर्टिफिशल इंट्रेजेंस भी है। अभी आज सुबह ही मैं जर्मन चांसलर से मेरा मीटिंग थी है। और मैं मुझे खुशी है कि कल से उनका कारगम बैंगलूरू में हो रहा है। आज जी ट्वेंटी समों की भी एक बड़ी बैटरिक बैंगलूरू में चल रही है। साथियों मैं किसी भी राष्टा देख से मिलता हूँ तो मेरा प्रयास होता है कि वो प्राचीन और आधुनिक भारत की दोनों तश्वीरें देखे। ट्रेडीशन और टेकनोलोजी यही आज नए भारत का टेंप्रामेंट भी है। आज देश विकास और विरासत को प्रोग्रेस और परंपराओं को एक साथ लेकर आगे बढ़ रहा है। आज एक और भारत अपने प्राचीन मंदिरों को सास्कृतिक केंद्रों को पुनरजीवित कर रहा है। तो साथ ही हम डिजीटल प्रामेंट के मामले में बर्ल लीडर भी बन जाते हैं। आज का भारत हमारी सद्यों पुरानी चोरी हुई मुर्तियों को आर्टिफेक्ट्स को विदेशों से बापस ला रहा है। और आज का भारत विदेशों से रेकॉर्ड फोरेंड डायरेक इंवेस्ट्मेंट भी लेकर आ रहा है। यही नए भारत का वो विकास पत है जो हमें विक्सित भारत के लक्स तक लेकर जाएगा। जात क्यों आज देश के लिए और करनाटका की सरकार के लिए करनाटका का विकास एक सर्वोच प्रांथविक्ता है। पहले एक समय ऐसा भी था जब करनाटका में सरकार मना कर लोग यहां के पैसे को बाहर ले जाते थे। लेकिन आज देश का पैसा देश के संसाधन करनाटका के विकास के लिए इमानदारी से समर्पित किये जाते हैं। आप देखिए दो हजार नव से दो हजार चौदा के बीच केंद्र की तरफ से करनाटका राज को सालाना ग्यारा हजार करोड रुपिय दिये जाते थे एवरी यर। जब कि हमारी सरकार में दो हजार नव से दो हजार तेईस के बीच अब तक केंद्री की वर से तीस हजार करोड रुपिय भेजे गए हैं। कि दो हजार नव से दो हजार चौदा के बीच करनाटका में रेल परियोजनाओं के लिए कुल मिलाकर चार हजार करोड रुपिय से भी कम खर्च किये गए। और एक रेल मंत्री तो करनाटका के ही थे चार हजार करोड यानि पांच साल में चार हजार करोड पेसे भी कम जबकि हमारी सरकार ने इसी बार के बज़ेट में करनाटका के रेल इंफ्रास्रक्टर के लिए करीब साथ हजार करोड प्ये दिये हैं इस वर्ज की बात कर रहा ह में नेशनल हाइवेच के लिए भी पिछली सरकार के पांच वर्षों में कुल मिलाकर छे हजार करोड रुपिय करना टका के लिए दिये गए लेकिन इन नव वर्षों में हमारी सरकार ने हर वर्ष 5000 करोड का निवेश करणाटका में किया गया कहां 5 साल में 6000 करोड कहां हर साल 5000 करोड साथियों हमारी सरकार द्वारा लंबे समय से चलिया रही अपर भदरा प्रोजेक की माँग को भी पुरा किया जा रहा है इससे तुमकुरू, चिकमंगलोर, चित्रदूर और दावनगेरे सहीत सेंट्रल करनाटका के बड़े सूखा प्रभाविक छेत्र को लाभ होने वाला हैं, मेरे किसानों का कल्यान होने वाला है यह विकास की नई रफ्तार करनाटका की तस्वीर को तेजी से बदल रही है, आप में से जो लोग दिल्ली में रह रहे हैं, लंबे समय से अपने गाउन नहीं गए हैं, आप जब वहाँ जाएंगे, तो आपको अस्षिर भी होगा, गर्ब भी होगा, साथियों, दिल्ली करनाटका संग के 75 वर्षों में, उन्टनती, उपलब्दी और ग्यान के उत्तगर्स के कई महत्व पूंच्छान हमारे सामने आए हैं, अब अगले 25 वर्ष, और भी महत्व के हैं, अम्रितकार और दिल्ली करनाटका संग के अगले 25 वर्षों में, आप कई महत्व पूंच्छान काम कर सकते हैं, जिन दो चीजों पर आप फोकस कर सकते हैं, वो है कलीके मत्तु कले, यानि ग्यान और कलाँ, अगर हम कलीके की बात करें, तो हम जानते हैं कि हमारी कंणड़ा भासा कितनी सुन्दर है, इसका साहित कितना सम्रिद्ध है, साथी साथ कंणड़ भासा की एक और विशेस्ता है, ये वो भासा है, जुसे बोलने वालों में रिडिंग हैबिट बहुत स्ट्रॉंग होती है, कंणड़ भासा के पाठकों की संख्या भी बहुत ज्यादा है, आज किसी कंणड़ में कोई अच्छी नई किताब आती है, अच्छी सर को उसे रिप्रिंट करवाना पड़ता है, और भासाओं को ऐसा आप सहुभागे नहीं है, जो करना टका में है, आप में से दिल्ली में रहने वाले साथी जानते होंगे कि अपने मुल्ड राज्य से बार रहने वाली नई पीड़ी के लिए भासा की कठिनाईया कितनी बढ़ जाती है, इसलिए चाहे जगदगुरु बस्वेस्वर के वचन हो, या फिर हरिदास के गीत, चाहे कुमार व्यास द्वारा लिखित महाबारत का संसकरण हो, या फिर कुवेंप्य का लिखा रामा एंड दर्शनम, इस विशाल धरोहर को अगली पीड़ी तक पहुचाना बहुत जरूरी है, मैंने सुना है, क्या इप लाइब लाइबरेरी भी चलाते हैं, आप नियमित रुप से स्टडी सर्कल, सैशन्स, साहिते समंदित चर्चा, बार बार अनेक कारकमा पायोजित करते रहते हैं, इसे और अधिक प्रभावी बना सकते हैं, इससे आप दिल्ली के कनड़ इगाओं के बच्चों को कनड़ में पढ़ने की आदत विक्षित करने में मदद कर सकते हैं, इस तरह की प्रयासों से कली के यानि ज्यान का जो प्रसार होगा, वो दिल्ली के कनड़ लोकों के साथ साथ, दूसरों को भी प्रभावित करेगा, कन्नडा कलियरी यानी कन्नड सिखना और कन्नडा कली सिरी यानी कन्नड सिखाना दोनों में मदद होगी साथियो कली के साथ कले यानी आठ के खिषِत्रा में भी करनाटका ने बहुत असाधान उपलब्दियां हासिल की है मैं आभारी हूँ उस कारकम में इतने कम समय में मुझे पूरे करनाटकर के कल्चरल को इसकी यात्रा करने का मोका बिल गया करनाटका क्लासिकल आर्ट और जानपदा आर्ट दोनों में समुरुद है कंसाले से लेकर संग्जीत की करनाटका श्वैली तक भारत नाट्यम से लेकर यक्षगान तक करनाटका की हर कलाम में आनन से भर देती है पिछले कई वर्सों से बिल्ली करनाटका संग ने कई ऐसे कारकम आविजित किये है लेकिन अब इन प्रयासों को नेक्स्ट लेवल पर ले जाने की जरूरत है मेरा आग्रह है कि बविश में जब भी कोई कारकम हो तो हर देली कनाडी का फैमिली ये प्रयास करें कि उनके साथ एक गैर कंड़ परिबार भी शामिल हो ताकि वो करनाटका के वैभव के साक्षी बन सके और करनाटका की समरिद्ध कलाओं का आनंद ले सके कनड संस्कृति को देखने दिखाने वाली कुछ फिल में गैर कनड़ लोगों में भी बहुत लोग प्रियव हुई है इससे लोगों में करनाटका को जानने समझने की जिग्यासा बड़ी है हमें इस जिग्यासा को उप्योग करना है साथ ही मेरी आप से एक और अपेक्षा है करनाटका के कलाकार प्रबुद्ध लोग जो यहां आये हैं आप दिल्ली में नेशनल वार मेमोरियल पी-म म्यूजियम और करतव्यपत जैसी जगों पर जुरूर जाना उसके बाद ही वापिस जाना आपको ऐसा बहुत कुछ देखने को मिलेगा जो आपको गर्व से भर देगा आपको लगेगा कि यह काम बहुत पहले हो जाने चाहिए थे मैं चाहूंगा कि आप यहां के अनुभवा को करणाटका के लोगों को भी बताएं साथियों इस समय दुनिया भारत की पहल पर इंटरनेशनल येर अप मिलेट्स मना रही है करणाटका तो भारतिय मिलेट्स यहने सिरी धान्या सिरी धान्या का प्रमुक केंद्र रहा है आपका श्री अन्रागी करणाटक की संस्कृति का हिस्सा भी है और आपकी सामाजिक पहचान भी है करणाटका में हमारे एदुरप्पजी के समय से ही श्री धान्या के प्रमोशन के लिए कारकम भी शुरू किये गए थे आज पूरा देश कंड़िगाओं के रास्ते पर चल रहा है और मोटे अनाजों को श्री अन्न बोलना शुरू कर दिया है आज जब पूरा विश्वर श्री अन्न के फाइदों और इसकी जरुवत को समझ रहा है तो आने वाले समय में इसकी मांग भी बढ़ने वाली है इससे करनाटका के लोगों का करनाटका के छोटे-छोटे किसानों का बहुत फाइदा होने वाला है साथियों 2047 में भारत जब एक विश्वित रास्त के रुप में अपनी आजादी के 100 साल पूरे करेगा तब दिल्ली करनाटका संग भी अपने सौवे साल में प्रवेश करेगा तब भारत के अमृत काल के गवरों में आपके योगदानों की भी चर्चा होगी इस भव्य समारों के लिए और 75 साल के इस आयात्रा के लिए मैं फिर एक बार आप सब को बहुत-बहुत सुपकामनाई देता हूँ मैं पुझ संतों का भी रुदय से बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि पुझ संतों ने हमारे बीच आकर के हम सब को आशिरवाद दिये हम सब को प्रेड़ा दी मैं पुझे संतों का भी आशिरवाद प्राप्त करने का यह लिए सौफागे मुझे प्राप्त हुआ इसके लिए अपने आपको गवरवानित महसुस कर रहा हूँ मैं फिर एक बार आप सब का रजय से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की